नेट यूजी घोटाले को लेकर के हो रहे प्रदर्सन के बाद एजिंसिया भी अब सतर्प हो गई है और लगतार इसमें गिरफतारी का दोड़ चारी है अभी तक इस मामली पर 19 लोगों के गिरफतारी हो चुकी है जब कि आजी जार खंड से 6 लोगों के गिरफतारी होई है वहीं नीट यूजी घोटाले के मुखे आरूपी में से एक सिकंदर याद वेंदू का परिवार उनके खिलाफ लगाए गए आरूपों का खंडन करते हुए समर्थन में सामने आया है सिकंदर के भतीजी बसंत कुमार और भावी सुसीला देवी ने कहा कि सिकंदर याद वेंदू वैसा आदमी नहीं है जो ऐसा कुछ करेगा उसे साजिस के तहट फशाया ग्या है सुनिय सिकंदर का परिवार क्या कुछ कह रहा है अब भी करके पाक्ष्रवा देते हैं लेकिन हमारे वह बुजारा आई और वह ना होता तो हम तिन तिन भाई है तिन वह परहे लिखे हैं पापा जी भी इंतर वाईलोजी की हो है अब चाचा जी आपके जो है कंदर जी कहा रहते हैं आण मालूम चला पत्ना थे नौक्री कर रहे लगां से और पहले चार शाल पहले आए यहां का निदे नहीं कहा गया दादा जीत आजिन देत थे पापा जीत पढ़ा रहते भी उनको भी जान से पढ़ा रहते हैं बताएगा कि सिकंदर जी आपके कौन लगते हैं और यहां कब थे और कब यहां से चलेगा हमको द्याव अच्छा अच्छा बहुत दिन पहले था हमरा बच्चों अच्छा अभी क्या सुन रहे हैं आपके पती क्या करते हैं अपके पती क्या करते हैं अच्छा यहां से कब चले गया थे मतलब जहें तो उनके बाल बच्चा यहां आते हैं अब को ने आते हैं कहा नौकरी करते हैं पता था के नाम हो अपका सुषी लाज़